तो ऐसे यहाँ पर रहा मेरे पास realme C33 smartphone. आपको मैं इसी स्मार्टफोन की इसी वीडियो में टॉप टेन, जी हाँ दोस्तों, दस से ज़्यादा tips and tricks, interesting hidden features बताऊंगा, ताकि आप इस वीडियो को देखकर अपने स्मार्टफोन को बहुत ही इंटरेस्टिंग और औसम कमाल धमाल तरीके से यूज़ कर सके। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक कर देना और आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके रख लेना। सबसे पहले फीचर की बात करने के लिए आपको आना दोस्तों सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है ऐप्स एंड नोटिफिकेशंस, आपको इस setting में आना है। इस setting में आने के बाद यहाँ पर है स्क्रीन टाइम, यहाँ से आप सुबह से लेकर अभी तक कितने मिनट्स और कितने घंटे फ़ोन को यूज़ किया ये देख सकते हैं और पूरे वीक का डेटा भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। और नीचे आने के बाद कमाल का फीचर ये है, अब मान लो आप कोई भी एप्लीकेशन को टाइमिंग के साथ सेट करना चाहते हैं। एग्जाम्पल चलिए यहाँ पर मैसेंजर है ना, ये मैसेज है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर टाइम सेट कर सकते हैं। एक दिन में आप मैसेंजर को कितने घंटे यूज़ करना चाहते हैं, दो घंटे, तो चलिए यहाँ पर दो घंटे का टाइम यहाँ पर मैं सेट कर लेता हूँ। यहाँ पर ओके कर दिया, तो एक दिन में हम दो ही घंटे यूज़ कर सकेंगे इस मैसेंजर को। आ, उसके बाद में बंद हो जाएगा। आपको और यूज़ करना है तो इस setting में आकर टाइमर को बढ़ाना पड़ेगा या तो इस टाइमर को डिलीट करना पड़ेगा। दूसरे फीचर की बात करने के लिए आपको आना है दोस्तों इस नोटिफिकेशन पैनल में। आने के बाद आपको यहाँ से स्क्रीनशॉट बटन मिलता है, यहाँ से भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर इस मेनू बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से भी आपको मिलता है स्क्रीनशॉट का बटन, यहाँ से भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके अलावा वॉल्यूम माइनस बटन और पावर बटन पर आप एक साथ इस तरह से प्रेस करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तीसरे फीचर की बात करने के लिए आते हैं दोस्तों सेटिंग्स में। आपके यहाँ पर मिलता है डिस्प्ले, इस डिस्प्ले setting में आना है और यहाँ पर है नीचे आने के बाद में डार्क थीम, इसको ऑन करेंगे तो पूरा फोन इस तरह से ब्लैक ब्लैक सा हो जाता है, तो आपकी आंखों को इफेक्ट नहीं पड़ता स्क्रीन का और बैटरी भी कम कंज्यूम होती है। और आ, इसको मैं थोड़ी देर के लिए ऑफ करता हूँ वीडियो रिकॉर्डिंग करने के लिए। नीचे आने के बाद यहाँ पर इसी के रिगार्डिंग एक और फीचर नाइट लाइट, इसको ऑन करेंगे तो डिस्प्ले का कलर कुछ इस तरह से हो जाता है। इसके ऊपर आप क्लिक करके इसकी कैपेसिटी को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, ये देख लीजिए। दोस्तों आप स्टडी कर रहे हैं या ब्राउजिंग कर रहे हैं तो इसको ऑन कर लेना, आपकी आंख सेफ रहेंगी, आपकी आंखों को इफेक्ट नहीं पड़ेगा। बैक आने के बाद यहाँ पर कमाल का फीचर मिलता है वीडियो डिस्प्ले इन्हांसमेंट, आपको इस setting में आकर ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना है। इन एप्लीकेशंस में आप वीडियो देख रहे हैं, थर्ड क्लास क्वालिटी का वीडियो देख रहे हैं तो भी आपको थोड़ा बेटर दिखेगा इस setting को ऑन करने के बाद में। चौथे फीचर की बात करने के लिए आपको लॉन्ग प्रेस करना है होम स्क्रीन पर, होम setting में आना है और यहाँ पर है नोटिफिकेशन डॉट, आपको इस setting में आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पर है notification dot on app icon, इसको ऑन कर लेना है। अब मान लो आपको कोई भी एप्लीकेशन से नोटिफिकेशन आता है तो उस ऐप के ऊपर एक डॉट बताएगा, वो डॉट को देखकर आप पहचान सकते हैं इस ऐप से नोटिफिकेशन आया है बोलकर। पांचवें फीचर की बात करने के लिए आते हैं दोस्तों सेटिंग्स में, एकदम नीचे आना आपको, यहाँ पर है एक्सेसिबिलिटी, आपको इस setting में आना है और यहाँ पर है दोस्तों चलिए एक्सेसिबिलिटी मेनू, इस setting में आकर इसको ऑन कर लेना है। ऑल पर क्लिक करके यहाँ पर गॉट it पर क्लिक करना है। थ्री डॉट निकल कर आते हैं, इसके ऊपर आप क्लिक करके यहाँ पर इस एक्सेसिबिलिटी setting में आ सकते हैं। यहाँ से इसके अलावा यहाँ से आप पावर ऑफ कर सकते हैं, वॉल्यूम डाउन अप कर सकते हैं, मतलब साउंड को ज़्यादा कम कर सकते हैं, रिसेंट ऐप्स को ओपन कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हैं और यहाँ से लॉक कर सकते हैं अपने फ़ोन को और यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल लेकर आ सकते हैं। इसके अलावा किस किस ऐप से नोटिफिकेशंस आए हैं ये देख सकते हैं इस पर क्लिक करके, और यहाँ से आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। चार तरीके आपको बता चुका हूँ स्क्रीनशॉट के। छठे फीचर की बात करने के लिए आना दोस्तों आपको वापस से setting में और एकदम इस तरह से नीचे आना है। यहाँ पर आपको मिलता है भी सिस्टम, इस सिस्टम setting में आना है और यहाँ पर जेस्टर्स है, इस जेस्टर setting में आना है और यहाँ पर लिफ्ट टू चेक फोन ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना है। आप इसको ऑन करेंगे, अब मान लो आप लॉक करके रखे हैं कहीं भी फ़ोन को, तो जैसे फ़ोन को उठाकर हाथ में लेते हैं तो ऑटोमेटिक स्क्रीन ऑन हो जाता है अगर आपको स्क्रीन ऑफ था तो। उसके बाद बैक आने के बाद मिलता है सिस्टम नेविगेशन। आप यहाँ पर जेस्टर नेविगेशन करेंगे तो बटन्स हाइड हो जाएंगे। आप बैक आना तो इस साइड से आ सकते हैं, इस साइड से भी आप बैक आ सकते हैं। होम बटन ये रहा। रिसेंट टास्क रिमूव करना चाहते हैं तो नीचे से लॉन्ग टैप करके इस तरह से रिसेंट टास्क को भी रिमूव कर सकते हैं। सातवें फीचर की बात करने के लिए आना दोस्तों आपको सेटिंग्स में आने के बाद आपको नीचे मिलता है यहाँ पर सिक्योरिटी setting, इस setting में आना है और यहाँ पर गूगल प्ले प्रोटेक्ट पर क्लिक करके यहाँ पर स्कैन कर सकते हैं। कोई भी एप्लीकेशन ऐसे हैं जिससे आपके फ़ोन को रिस्क है, मतलब हैकिंग के रिलेटेड कोई भी एप्लीकेशन है क्या, वो स्कैन करके आपको यहाँ पर बताएगा। आप यहाँ पर डिलीट कर सकते हैं स्कैन करके। बैक आने के बाद यहाँ पर फाइंड my device, इस setting में आकर ये ऑफ है तो सबसे पहले इसको ऑन कर लेना है। अगर आपका स्मार्टफोन घूम जाता है तो आप अपनी ईमेल आईडी इसमें जो थी ना वो दूसरे स्मार्टफोन में लॉगिन करके अपने स्मार्टफोन को ट्रैक कर पाएंगे और देख सकेंगे आपका स्मार्टफोन कहाँ है, किस लोकेशन पर है। आठवें फीचर की बात करने के लिए आते हैं दोस्तों सेटिंग्स में और आते हैं यहाँ पर ऐप्स एंड नोटिफिकेशन setting में आएंगे और नीचे आएंगे। यहाँ पर आपको मिलता है नोटिफिकेशंस, आपको इस setting में आना है और यहाँ पर नीचे आने के बाद मिलता है आपको नोटिफिकेशंस ऑन लॉक स्क्रीन। आप यहाँ पर डोंट शो एनी नोटिफिकेशन करेंगे तो आप लॉक करके रखें फ़ोन को, तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो आपको यहाँ पर लॉक स्क्रीन पर कुछ भी नहीं बताएगा, पूरा नीट क्लीन बता देता है। आप यहाँ पर करेंगे दोस्तों, यहाँ पर शो करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पर आपको लॉक स्क्रीन पर बताएगा। आप यहाँ पर डोंट शो ही करना दोस्तों, क्योंकि आपको कोई भी ओटीपी भेजकर आपके अकाउंट्स को हैक कर सकता है। कैसे आपको बताऊंगा। अब मान लो आप कहीं भी फ़ोन को रखे हैं, आप लॉक करके रखें, पैटर्न या फिंगरप्रिंट से आप लॉक करके रखे हैं, ठीक है, तो आपको कोई भी ओटीपी भेजेगा तो मैसेज तो यहाँ पर लॉक स्क्रीन पर बताएगा ना, ओटीपी बताएगी लॉक स्क्रीन पर, तो ओटीपी से आपके अकाउंट्स को कोई भी हैक कर सकता है। इसलिए लॉक स्क्रीन पर है ना मैसेज वगैरह कुछ भी नहीं दिखना चाहिए। नाइन फीचर की बात करने के लिए आते हैं वापस से setting में और आते हैं इस तरह से नीचे, और नीचे ना आपको यहाँ पर बैटरी पर क्लिक करके बैटरी परसेंटेज आपको नहीं दिख रही है तो यहाँ से बैटरी परसेंटेज को ऑन कर सकते हैं बैटरी परसेंटेज देखने के लिए। दसवें फीचर की बात करने के लिए आते हैं दोस्तों सेटिंग्स में और आपके यहाँ पर मिलता है भी नीचे आने के बाद में इस तरह से स्मार्ट कंट्रोल्स, आपको इस setting में आना है और यहाँ पर स्मार्ट वेक ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना है। अब मान लो आप लॉक करके रखें फ़ोन को तो स्क्रीन पर डबल टैप करेंगे तो स्क्रीन ऑन हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर है स्मार्ट मोशन, आपको इस setting में आना है और ये ऑफ रहता है, सबसे पहले इसको ऑन कर लेना है और ईजी आंसर इसको ऑन कर लेना है। अब मान लो आपको कॉल आता है तो आप जैसे कान के पास लेकर जाते हैं फ़ोन को तो ऑटोमेटिक कॉल रिसीव हो जाता है। उसके बाद म्यूट इनकमिंग कॉल्स इसको ऑन करेंगे। अब मान लो आपको कॉल आता है, आप कॉल रिसीव नहीं करना चाहते हैं लेकिन रिंगटोन बज रहा है तो आपको क्या करना है, फ्लिप कर देना है फ़ोन को, रिंगटोन बजना बंद हो जाएगा लेकिन कॉल तो आता ही रहेगा। ट्वेल्व फीचर की बात करने के लिए इस नोटिफिकेशन पैनल में हम आएंगे, आपको यहाँ पर मिलता है डू नॉट डिस्टर्ब। आप इसको ऑन करेंगे तो आपको कॉल मैसेज कुछ भी आता है तो आपको पता ही नहीं चलेगा क्योंकि आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट भी नहीं होगा और फ़ोन की रिंगटोन भी नहीं बजेगी। आप मीटिंग में वगैरह रहते हैं तो इस डू नॉट डिस्टर्ब को यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर है रिकॉर्ड, स्क्रीन रिकॉर्ड, आपको एक्स्ट्रा ऐप वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिए। आप यहाँ पर ऑडियो सोर्स रख सकते हैं, एक्सटर्नल माइक और डिवाइस माइक ये रख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप शो टचेस ऑन स्क्रीन इसको भी यूज़ कर सकते हैं। स्टार्ट करेंगे तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग होना शुरू हो जाएगा तीन सेकंड्स के बाद में। आप बंद करना चाहते हैं अभी स्क्रीन रिकॉर्डिंग को तो इस नोटिफिकेशन पैनल में आकर यहाँ पर स्टॉप पर क्लिक करेंगे तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग बंद हो जाएगा और यहाँ पर टैप टू व्यू पर आप क्लिक करके जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग आपने किया था वो यहाँ पर आपको दिखेगा, यहाँ से देख सकते हैं। तो ये थे दोस्तों इसी realme C33 smartphone के आपको मैंने बता दिया दस से ज़्यादा tips and tricks, interesting hidden features. और आप इसी तरह के top sixty plus tips and tricks, interesting hidden features वाला वीडियो देखना चाहते हैं तो उस वीडियो की लिंक आपको नीचे मिल जाएगी। और उसी वीडियो में यहाँ पर जो नॉच में लाइटिंग है जो आपको येलो कलर में दिख रहा है, ये कैसे सेट करें मैंने बताया है। उस वीडियो की लिंक।